जोरदार धमाके के बाद धुआँ ही धुआँ, दहल गए लोग तस्वीरों में बुलंदशहर हादसे की इनसाइड स्टोरी। उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर ज़िले में सोमवार की रात बड़ा हादसा हुआ। ऑक्सीजन सिलेंडर फटने से दो मंजिला मकान जमींदोज हो गया। मलबे में दबने से एक ही परिवार के छह लोगों की मौत हो गई। तीन की हालत गंभीर बनी हुई है, उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है। मलबे में दबे सत्रह लोगों को निकालने के लिए देर रात तक राहत कार्य जारी रहा। जानकारी के अनुसार सिकंदराबाद कस्बे के गुलावटी रोड स्थित आशापुरी कॉलोनी में सोमवार रात आठ बजे ऑक्सीजन सिलेंडर फटने से ज़बरदस्त विस्फोट हो गया। हादसे में दो मंजिला मकान जमी दोज हो गया, जिसके मलबे में एक ही परिवार के 26 लोग दब गए। हादसे में परिवार के मुखिया, उनकी पत्नी, बेटी और दो बेटों समेत छह लोगों की मौत हो गई। तीन को गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती कराया गया है। देर रात मलबे में दबे सत्रह लोगों को निकालने के लिए फायर ब्रिगेड और एसडीआरएफ के जवान जुटे हुए थे। डीएम ने बताया कि मलबे में दबे परिवार के 10 सदस्य पूरी तरह से सुरक्षित है। बताया गया है कि लिंटर में लगने वाली शटरिंग का काम करने वाले रियाजुद्दीन की पत्नी रुखसाना की तबीयत खराब चल रही थी। वह निजी अस्पताल में भर्ती थी। सोमवार को ही उन्हें अस्पताल से घर लाया गया था। घर लाने के बाद रुखसाना को सांस लेने में समस्या होने लगी। इस पर उन्हें ऑक्सीजन देने के लिए सिलेंडर लगाने की प्रक्रिया चल रही थी। तभी सिलेंडर में ज़बरदस्त विस्फोट हो गया। हादसे के वक्त रियाजुद्दीन के साथ उनकी पत्नी रुखसाना, बेटा सिराजू, शाहरुख, सोहना, आस मोहम्मद और सलमान, पुत्रवधु चांदनी, यास्मीन, अंजुम, बेटी तमन्ना और उनके दो बच्चे, सिराजू के पाँच बच्चे, शाहरुख के तीन, आस मोहम्मद के तीन और सोहना के दो बच्चों समेत 26 लोग घर में थे। सभी मलबे में दब गए। रजुद्दीन की एक पुत्र वधु नसरीन किसी कार्य के चलते पड़ोस में गई थी। वह सकुशल है। मलबे में दबने से रियाजुद्दीन अट्ठावन वर्षीय है, उनकी पत्नी रुखसाना 45 वर्षीय है, तमन्ना 24 वर्षीय है, आस मोहम्मद 24 वर्षीय, सलमान 11 वर्षीय और रिजवान की बेटी हिफ्जा तीन वर्ष की मौत हो गई। तीन को गंभीर घायल हालत में अस्पताल में भर्ती कराया गया है। देर रात मलबे में सत्रह लोग दबे हुए थे, जिन्हें बाहर निकालने के लिए बचाव कार्य किया जा रहा था। डीएम, एसएसपी, एसडीएम, सीओ समेत अन्य अधिकारी भी मौके पर मौजूद रहे। विस्फोट की आवाज़ से सहम गए पड़ोसी। रात करीब आठ बजे विस्फोट हुआ तो पड़ोसियों के साथ कॉलोनी के लोग सहम उठे। धमाके की आवाज़ के बाद एकाएक लोग घरों के बाहर निकले और मौके की ओर दौड़ पड़े।
तत्काल हादसे की सूचना पुलिस को देने के साथ लोग राहत कार्य में जुट गए। कॉलोनी निवासी राशिद ने बताया कि विस्फोट की आवाज़ ऐसी लगी, मानो किसी ने बम गिरा दिया हो। कुछ लोगों को लगा भूकंप आया है, बदहवास स्थिति में लोग घरों से बाहर निकले तो हादसे की जानकारी हुई। मलबे से आ रही थी आवाज़ें। घटनास्थल पर देर रात तक राहत और बचाव कार्य जारी रहा।